जी हाँ नमस्कार मेरे प्रिय साथियों और दोस्तों, रीट भर्ती से जुड़ी बड़ी अपडेट आ रही है लेवल फर्स्ट की कट ऑफ को लेकर संपूर्ण अपडेट मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो प्यारे साथियों और दोस्तों, आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में स्थित बेल आइकन को दबाएं ताकि हर एक अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। जी हाँ साथियों, चलते हैं अपडेट की ओर। और इस कट ऑफ से आप कितने संतुष्ट हैं और सरावग एजुकेशन का जो सर्वे है, R.D. एजुकेशन का जो सर्वे है, वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे नेक्स्ट वीडियो जो आज शाम तक आपके लिए अपडेट हो जाएगा, जिसमें हमारी ओर से फाइनली कट ऑफ रहेगी। और प्यारे साथियों, सरावग एजुकेशन की आज तक के इतिहास में कोई भी कट ऑफ गलत साबित नहीं हुई, चाहे आप पीछे के वीडियोज हैं उठाकर देख सकते हैं। रीट भर्ती लेवल वन इस बार 15,500 पदों पर 1.25 लाख आवेदन आए हैं। नतीजा 80 फीसदी से अधिक मेरिट जाने की संभावना। पिछली बार चौहत्तर फीसदी रही थी जनरल की कट ऑफ, ये 80 जनरल की बताई गई है, संभावित है, फिक्स नहीं है। ठीक है, सबसे पहले अपन कट ऑफ पर नज़र डालते हैं। यूं समझे पिछले साल का कंपटीशन यहाँ पर पिछले साल सामान्य की चौहत्तर रही थी, ओबीसी की बहत्तर, एमबीसी की सत्तर, एससी अड़सठ, एसटी पैंसठ ये कट ऑफ रही थी। इस बार जो अनुमानित कट ऑफ है ये कुल छब्बीस हजार पद लेवल फर्स्ट के कुल पद यहाँ पर पंद्रह हज़ार पाँच सौ पद हैं और लेवल फर्स्ट के खाली पद छब्बीस हज़ार बताए गए हैं। आवेदन सतहत्तर हज़ार हैं। सामान्य की जो कट ऑफ है चौहत्तर फीसदी ये पिछली बार की यहाँ पर बताई गई है, ये 2022 का डेटा दिया गया है, लेकिन सामान्य की मेरिट ये पिछली बार की बताई गई है। ठीक है, और अभी इस बार की कट ऑफ पे चर्चा डालते हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी होने के साथ ही प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने शिक्षक भर्ती लेवल वन की तैयारियां हैं वो शुरू कर दी हैं। ठीक है, राज्य में लेवल वन के पंद्रह हज़ार पाँच सौ पदों के लिए सवा लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। सीधे कट ऑफ पर नजर डालें तो नतीजा पिछली बार के मुकाबले इस बार लेवल फर्स्ट में सामान्य की मेरिट अस्सी फीसदी से अधिक जाने की संभावना है। पिछली शिक्षक भर्ती 2018 में छब्बीस हज़ार पदों के लिए भर्ती हुई थी और इस बार पद कितने हैं? साढ़े पंद्रह हज़ार। पिछली बार थे छब्बीस हज़ार, यानी कि कितने पद ज़्यादा थे? दस हज़ार पाँच सौ पद ज़्यादा थे। उसमें कट ऑफ कितनी गई? चौहत्तर फीसदी। तो इस बार अनुमानित कट ऑफ है अस्सी फीसदी सामान्य कैटेगरी की अनुमान लगाया जा रहा है। और ये देखिए यहाँ पर जो निर्देशक हैं माध्यमिक शिक्षा जो कानाराम जी हैं, उन्होंने क्या कहा है वो भी मैं आपको बता देता हूं। और प्यारे साथियों, आप निश्चिंत रहें, आज शाम तक की नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से हम आपको सरावग एजुकेशन की हमारी जो ऑफिशियली कट ऑफ है वो भी हम आपको यहाँ पर दिखाने जा रहे हैं। शिक्षक भर्ती 2022 लेवल वन के पंद्रह हज़ार पाँच सौ पदों को भरने के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी है। शिक्षा निदेशालय की ओर से अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम जल्दी शुरू किया जाएगा। इसके बाद में मेरिट जारी की जाएगी। बड़ी अपडेट, फाइनल मेरिट की बात हो रही है क्योंकि अभी दो गुना को पास किया जाएगा, फिर एक गुना के लिए एक और मेरिट आपकी आनी बाकी है। ठीक है, तो आपसे उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कुछ ही घंटों में आपके लिए सरावग एजुकेशन की फाइनली कट ऑफ आप सभी के लिए आ रही है।